अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपको दाल और कद्दू बनाना सिखाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम हांडी में, मिट्टी की हांडी में ऑयल डालेंगे। तकरीबन एक कप ऑयल डालना है हमने। और मिट्टी की हांडी को थोड़ा गर्म होने में टाइम लगता है, तो हमने ऑयल डाल दिया है। और जैसे ही ऑयल गर्म होता है तो हम प्याज डाल देते हैं बीच में। प्याज को डालने के बाद हम इसे सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें जो बाकी इंग्रेडिएंट्स वो शामिल करते जाएंगे। इस दौरान अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अगर ये पसंद आती है तो दूसरों के साथ शेयर करें इसे। प्याज को हम सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। बहुत ब्राउन नहीं होने देना, इसका रंग जो है वो गोल्डन सा हो जाएगा तो हम इसमें लहसुन अदरक के पेस्ट को शामिल कर देंगे। तकरीबन डेढ़ टेबल स्पून इसमें जाएगा लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको फिर हम फ्राई करते रहेंगे साथ साथ। प्याज के साथ ये भी फ्राई हो जाएगा और जैसे ही फ्राई होता है तो हम इसमें दो अदद दरमियाने साइज़ के टमाटर डाल देंगे। दो टमाटर डालने के बाद हम इनको सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, इनको फ्राई करेंगे। जब नरम पड़ जाएंगे तो हम इसमें मसाला डाल देंगे। मसाले में मिर्च, हल्दी, नमक हस्ब ज़ायका आप ले लें। हमने दो टेबल स्पून भर के सुर्ख मिर्च ली है, एक हल्दी की चम्मच ली है और एक टेबल स्पून हमने नमक लिया है। ये शामिल कर देंगे और इसको फ्राई करेंगे। मसाला अच्छी तरह से जब तैयार हो जाएगा तो हम इसमें दो चॉप किए हुए कद्दू जो है वो भी शामिल करेंगे, लेकिन इस दौरान सब्ज़ मिर्च भी शामिल कर देंगे। सब्ज़ मिर्च को भी हम फ्राई करेंगे। दो दरमियाने साइज़ के कद्दू, छोटी साइज़ वाले जो होते हैं वो हमने काट लिए क्यूब्स की सूरत में, ये भी शामिल कर देंगे इसमें।
इनको थोड़ी देर हम फ्राई करेंगे। और ढक देंगे इसे ताकि ये थोड़े से गल जाएं। ज़ीरा हमने कूट लिया है, ये भी शामिल करते हैं। इससे महक जो है वो पूरी फैल जाएगी घर में। ये देखें हो चुके हैं। इसमें दाल शामिल कर देंगे। आधा किलो दाल हमने बॉईल कर ली है, शामिल कर देंगे इसमें। दाल चूँकि गली हुई है इसलिए हम इसे थोड़ी देर इसमें शामिल करके भून लेंगे। थोड़ी देर ढकने के बाद अगर ऑयल इसका आसपास निकल आए तो फिर आपने इसको फ्राई कर लेना है और उसके बाद इसमें पानी शामिल कर देना है। हस्ब ज़रूरत इसमें पानी शामिल कर लें। हम चूँकि इसके साथ राइस बॉईल कर रहे हैं, चावल को उबाल रहे हैं, तो हमें थोड़ा सा ये नरम ही चाहिए होगी। इसके बाद हम इसको ढक देंगे और इसके गलने तक हम इसे पकाएंगे और फिर डिश आउट कर लेंगे। ये हमारी दाल kaddu तैयार हो गए हैं। इसको बॉइल्ड राइस के साथ सर्व करें, एंजॉय करें।